असलाम वालेखुन नमस्कार दोस्तों मैं रूपल अरूंपलाडे फिर से एक बार आप सभी का आपकी अपने चैनल में नैसकों के चैनल में तहे दिल से स्वागत करती हो हमारे देश में अंगिनत मज़ब है हर मज़बों के नाम भाषा है भले यलब है पर हमारी इंसानिया और हमारी दर एक ही है इसी इंसानिया को आगे बढ़ाते हुए नैसकों ने आज फुडानबरी कहानी आपके लिए लेक जाये है कईयों का मानना है कि सिकल के डिजिस कुछ ही वर में पाई जाते हैं पर ऐसा नहीं है तो आएए शुरू ठेकते हैं आज की उडानबरी कहानी को जो की MP छिनवाडा शालू खान जी के हैं आए सुनते हैं उनकी कहानी नमस्कार मैं शालू मध्य प्रदेश चिनवाडा से एक सिकल सेल वारियर आज अपने आपको कुछ नसीब समझती हूँ की मुझे आज नासकों के जरिये अपनी कहानी आप सब को बताने का अउसर मिला मेरे घर में ममी पापा और हम दो बहन भाई रहते हैं सबसे बड़ी मैं हूँ कहते हैं जिनदगी हर पड़ाव में हमारी परिक्षा लेती है पर एक वकपर पर मेरी परिक्षा जिनदगी में कुछ जल्धी आ गई मैं धाई साल की थी जब मैं सीडियों से गिर गई थी जिसकी वजह से मेरे हाथ के हड़ी में फैक्चर हो गया था इस हाथसे के बाद मेरी तबियत दिन बदिन खराब होती ही चली गई ऐसा एक भी दिन नहीं था जब मेरी अम्मी मेरी सेहत के लिए दुआ न मांगे मेरी बिमार रहने की वजह अब तक मेरी घरवालों को पता ही नहीं चली थी इसलिए पापा अपने थोड़े से घर खर्च के पैसे में ही मुझे वैद्य, हकीम या अस्पताल ले जाते थी ड्राइवर होने के वजह से जब भी मैं क्राइसेस में रहती और जब उन्हीं घर पहुँचने के लिए देर हो जाती तब तब मेरी मा और दादी मेरे हाथ पैर दबाते रहते और मैं सिर्फ पापा पापा के नाम लेके रोई जाती दर्द इतना तेश रहता कि सास लेना भी मुश्किल हो जाता कुछ दिनों बाद सरकारी अस्पतार में हमारी मुलाकार डॉक्टर जी एम स्रिवास्तों से हुई जिन्होंने हमें बताया कि मुझे सिकल सेल की बिमारी है तब मैं सिर्फ आज साल की थी कई बार ऐसा भी हुआ जब मैं ज़्यादा सीरियस हो जाती तो मुझे नाकपूर के रस्पतार लाया जाता मेरे पापा ने मुझे जिन्दा रखने के लिए अपनी पसंदेदा गाड़ी बेज दी जब इलाज के लिए पैसे घर में खत्म हो गय नहीं पता था कि ये बिबारी एक दीन हमारी खुशी भी छींग लेगी करते हैं रमजान के पाक महिने में खुशी बिखरती है लोग काफी खुश रहते हैं क्योंकि वो इड का दीन होता है मैंने काफी एड अस्पताल के बेड़ पे दर्द के साथ मनाई है और बहुत कम घर पे पिछले साल की बात है मैंने रोजा रखा था एक दीन का मुझे तुरंट अस्पताल जाना पड़ा था डॉक्टर करते हैं मेरी जिंदगी बस फॉलिक एसीड और हैडरोकसी यूरिया टेबलेट पे ही चलेगी मुझे ऐसा लगा जैसे बिना बैटरी के बल्ग नहीं चलता उसी तरह बिना गोलियों से मेरी जिंदगी नहीं चलेगी पढ़ाई में काफी डिस्टेबंस हो जाता स्कूल के मैदानों में गिलने की चोट कम है मेरी शरीप पर सलाइन की सुई से बने निशान ज्यादा है साल के 365 दिनों में से लगवग 200 दिन मैं अपनी पेन क्राइसेस में रहती हूँ इसी की वज़ह से पढ़ाई में काफी मुश्किल आई जिसका नतीजा कम नंबर थे मैंने कई पेपर हाथ में सलाइन लगा के दिये और आज एक ग्रेजुएट हूँ एक रात जब मुझसे ये पीडा असनिया होने लगी मैंने सूसाइट करने का सोचा पर तब ही मेरे पापा उठकर मेरे हाथ पेर दबाने लगी मैं जोर जोर से रोने लगी मैंने मन ही मन सोचा कि मैं बेहत खुश नसीब हूँ जो इतने अच्छे माबाप मैंने पाए तब से मैंने अपने आपको समझाया और इस बिमारी को अपना लिया कुछ दिन बाद मेरी मुलाकार डिपिका धर्मेंदर शाहू मुन्मुन चौरसिया और एश्वरया जी से हुई जो एक सिकल सेल वारियर भी है और सिकल सेल पेशन के लिए काम भी करते हैं मैं भी आज उनके साथ सिकल सेल वारियर के लिए काम करती हूँ जिससे मुझे खुशी मिलती है और जो मेरी जिंदगी की उड़ान बन चुकी है आईए हम सब मिलकर इस बिमारी को यहीं रोके मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद तब तक के लिए हमारे नास को यूटुब चैनल को शेर लाइब सब्सक्राइब जरूर करे धन्यवाद